नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
आज सलमान खान अट्ठावन साल के हो गए हैं। वो पिछले 35 साल से फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव है, लेकिन यह साल उनके लिए कुछ खास अच्छा नहीं रहा। इस साल उनकी दो फिल्में रिलीज हुई, लेकिन दोनों ही कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। इस साल सलमान की फिल्मों पर 425 करोड़ रुपए का दाव लगा था और बदले में फिल्मों ने 648 करोड़ का कलेक्शन किया। कटरीना कैफ, सोनाक्षी सिन्हा, जैकलिन, डेजी शाह और जरीन खान जैसी कलाकार को इंडस्ट्री में ब्रेक देने का क्रेडिट सलमान खान को दिया जाता है। यही कारण है उन्हें बॉलीवुड का भाईजान कहा जाता है। हालांकि ये मुकाम हासिल करने के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की। एक्टर ना बनने की चाह रखने वाले सलमान डायरेक्टर बनना चाहते थे। करियर के टॉप पर वे विवादों में भी रहे। ये दौर सलमान और उनके परिवार के लिए मुश्किल भरा रहा। शादी को लेकर भी वे अक्सर सवालों के कटघरे में रहते हैं। ऐश्वर्या राय, कटरीना कैफ, संगीता बिजलानी जैसी एक्ट्रेसेस के साथ सलमान की अफेयर की खबरें लाइमलाइट में रही है, मगर वे आज भी सिंगल है। आपकी अदालत शो में सलमान से सवाल किया गया था कि वे कब शादी करेंगे। इस पर उनका कहना था, अभी तो मैं जवान हूँ, सही वक्त आने पर मैं शादी जरूर करूंगा। वो मेरी पहली और आखिरी शादी होगी। एक इंटरव्यू में कहा था कि लोग शादी पर लाखों करोड़ों रुपए खर्च करते हैं, मैं इतना अफोर्ड नहीं कर सकता, इसलिए मैं सिंगल हूँ। 28 सितंबर 2002 को सलमान को हिट एंड रन केस में गिरफ्तार किया गया था। उन पर आरोप था कि रैश ड्राइविंग कर उन्होंने सड़क किनारे सो रहे एक शख्स को कुचल दिया था, जिसकी मौके पर ही मौत हो गई थी। जब इस घटना के बारे में पिता सलीम खान से पूछा गया था तो उन्होंने इंटरव्यू में कहा था, बच्चों के साथ पेरेंट्स को भी उनकी तकलीफों का सामना करना पड़ता है। जब सलमान को इस केस में 15 दिन की जेल हुई थी तो मुझे एसी चलाने में बुरा लगता था, खाना भी ढंग से नहीं खा पाता था। जब सलमा के साथ मैं उससे जेल में मिलने गया तो हमारे वापसी के समय उसने सलमा से कहा था, माँ अगली बार से पापा को यहाँ मत आने देना।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।